Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ, फ़िश टेल ब्रेड की वीडियो शेयर करूँगी और वो भी इतने ज़्यादा ऑयली हेयर पे मैंने ये वाली ब्रेड बनाई है। होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जशन के बालों पर मैंने किया है हैवी हेयर ऑयलिंग, बहुत ज़्यादा ऑयलिंग की हुई है मैंने उसके बालों में। पैराशूट ऑयल मैंने उसके बालों पर लगाया। अब जैसे थोड़े थोड़े ना मौसम में चेंज आ रहा है, विंटर स्टार्ट हो रहे हैं, तो अब मैं पैराशूट ऑयल भी उसके बालों में यूज़ करूँगी। गर्मियों में मैं मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करती थी। ऑयलिंग मैंने उसके बालों में कर दी है, टेंगल्स मैंने अच्छी तरह से रिमूव कर दिए हैं और अब उसके बाल आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी टेंगल्स उसके बालों में नहीं है। उसके ऑयली बाल, बालों पर कॉम्बिंग करने का इतना इतना मतलब ना मज़ा आ रहा था उसके बालों पर कॉम्बिंग करने पे। कॉम जो कॉम्ब है ना वो बिल्कुल बालों में से फिसल रही थी, इतना ज़्यादा मैंने ऑयल लगाया हुआ था। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जशन के बालों में मुझे हैवी हेयर ऑयलिंग ही करनी पड़ती है, उसके बालों में बहुत ज़्यादा ऑयल लग जाता है, बिल्कुल भी उसके बालों में टेंगल्स अभी नहीं है। तो आप उसके ऑयली हेयर देखिए, इतने सुंदर उसके बाल लग रहे थे ना। बालों की लेंथ उसकी और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है आगे से, उसकी हाइट भी आगे से थोड़ी लंबी हुई है, लंबा हो गया जशन, और उसके बाल भी बहुत ज़्यादा लंबे हुए हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि बालों में टेंगल्स बिल्कुल भी नहीं है, तो बहुत आराम से मैं उसके हाई पॉनीटेल कर रही हूँ। सबसे पहले बिल्कुल क्लोज से आप जशन के बाल देख सकते हैं कि उसके बालों में कितना ज़्यादा ऑयल लगा हुआ है। अब जैसे थोड़ा मौसम चेंज हो रहा है ना, तो आप पैराशूट ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। गर्मियों में मैं थोड़ा अवॉइड ही करती थी पैराशूट ऑयल को, because ना पैराशूट ऑयल से मुझे जशन को ऐसा फील होता था कि गर्मी ज़्यादा लगती है, इसीलिए मैं पूरी गर्मियाँ मैंने उसके बालों में जस्ट मस्टर्ड ऑयल ही लगाया है। तो आज मैं सिंपल स्लीक ब्रेड नहीं बना रही हूँ, फ़िश टेल ब्रेड बना रही हूँ। बड़ी ही सुंदर ब्रेड लगती है ये वाली। अगर अगर आप किसी अपने हेयर स्टाइल कर रहे हैं या अपने बेटी के हेयर स्टाइल कर रहे हैं तो आप इसे हेयर एसेसरी से डेकोरेट भी कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर लगता है ये वाला हेयर स्टाइल। तो गाइस सिर्फ वीडियो बनाने के लिए ही मैंने ये वाला हेयर स्टाइल किया है। जैसे ही मैंने वीडियो ख़त्म की है उसी टाइम मैंने उसकी ब्रेड को ओपन कर दिया है, उसके जूड़ा किया है, पटका वेयर किया है। तो आप देख सकते हैं कि दोनों पहले सबसे पहले मैंने बालों को दो हिस्सों में दो हिस्से कर लिए हैं बालों के, फिर दोनों साइड से मैंने सेक्शन बाय सेक्शन एक एक लेयर ली है। इस तरह से ये वाली ब्रेड बनाते हैं, Fishtail Braid. अगर आप इस पे बीड्स का यूज़ करेंगे या फिर किसी भी हेयर एसेसरी का यूज़ करेंगे ना, पूरी ब्रेड पर या फ्लावर जो आर्टिफिशियल फ्लावर होते हैं वो इस ब्रेड पर लगाएंगे तो आप ये वाली ब्रेड इतनी ज़्यादा सुंदर लगती है। और जशन के बालों में तो ना जैसे कि मतलब कम से कम मुझे 10 से 15 मिनट लग गए ब्रेड बनाने में ही। ब्रेड ख़त्म ही नहीं हो रही थी, इतनी लंबी उसकी ब्रेड हुई है और ऊपर से बाल इतने ज़्यादा हैवी उसके हैं। सबसे पहले तो मैंने तभी ऑयलिंग की है, बिल्कुल ड्राई हेयर में मैं उसके कोई भी हेयर स्टाइल नहीं करती हूँ, कुछ भी मतलब जूड़ा भी मैं उसके कभी भी बिना ऑयलिंग के नहीं करती, क्योंकि उसके बाल हाथ में आते ही नहीं हैं। जब भी मुझे उसका कॉम्बिंग करनी है या फिर मुझे आ, कोई ब्रेड बनानी है तो सबसे पहले मैं उसके बालों पर अच्छी तरह से ऑयल लगाती हूँ, टेंगल्स को रिमूव करती हूँ, उसके बाद ही मैं ब्रेड बनाती हूँ, क्योंकि ड्राई हेयर तो उसके बालों हाथों में, हमारे हाथों में उसके बाल आते ही नहीं हैं, टेंगल्स भी इतने ज़्यादा होते हैं। तो Dear आप बिल्कुल क्लोज से देख सकते हैं कि ये वाली ब्रेड कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। और इस ब्रेड में सबसे ज़्यादा सुंदर जो लग रहा है ना वो ये है कि बालों पर ऑयलिंग बहुत ज़्यादा हुई है, ऑयलिंग की वजह से बालों में इतनी अच्छी शाइन आ रही है, ब्रेड इतनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। बहुत इजी है, बहुत आसान है ये वाली ब्रेड बनाना। गर्ली हेयर स्टाइल है, गर्ल्स के तो इतना ज़्यादा सुंदर लगेगा ना ये वाला हेयर स्टाइल। जशन के तो जस्ट मैंने वीडियो बनाने के लिए ब्रेड बनाई है। जैसे ही वीडियो ख़त्म हुई मैंने उसकी ब्रेड को ओपन किया, उसके जूड़ा किया, उसे पटका वेयर किया। तो गाइज़ आपको ये fishtail braid hair style कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। गाइज़ आप कमेंट भी नहीं करते हैं, प्लीज़ जशन की हर वीडियो पर अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए। जशन खुद आपके कमेंट रीड करता है और आप लाइक भी कीजिए, वो पूरी वीडियो देखता है, जो आप कमेंट भेजते हो वो उससे सारे कमेंट को वो रीड करता है। तो आप अच्छे अच्छे उसको कमेंट भी भेजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो देखिए इस वीडियो को ना मैंने बिल्कुल भी फास्ट नहीं किया है, जिस जितना टाइम मुझे ब्रेड बनाने में लगा है उतना ही मैंने आ, मतलब बिल्कुल भी मैंने इस वीडियो को फास्ट नहीं किया है। बहुत आराम से, मतलब ना टेंगल्स बालों में बिल्कुल भी नहीं थे, तो बिल्कुल इजी तरीके से ब्रेड बन रही थी, मुझे कोई भी मुश्किल नहीं हुई ब्रेड बनाने में। यही अगर मैं ड्राई हेयर में ब्रेड बनाती ना तो जशन को भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता और मुझे तो मुझसे तो ब्रेड बननी ही नहीं थी। ऑयली हेयर में मुझे ब्रेड ज़्यादा सुंदर लगती है। जब हम भी हम भी स्कूल में थे ना तो बालों पर अच्छी तरह से ऑयल लगाकर फिर हम दो करेले करके बालों में रिबन डालकर फिर स्कूल जाते थे।
जशन के बाल अगर इतने लंबे हैं, बालों की लेंथ अगर इतनी ज़्यादा अच्छी है तो उसका, उसकी वजह यही है कि उसके बालों पर मैं बहुत ज़्यादा ऑयलिंग करके रखती हूँ। उसके बाल मैं बिल्कुल नीट एंड क्लीन रखती हूँ। हफ़्ते में दो बार उसे मैं हेयर वॉश करवाती हूँ। और आयूर शैम्पू का मैं रेगुलर यूज़ कर रही हूँ। मस्टर्ड ऑयल और पैराशूट ऑयल उसके बालों पर यूज़ करती हूँ। अच्छी ऑयलिंग उसके बालों पर करती हूँ। हर रोज़ सुबह मैं उसकी कॉम्बिंग करती हूँ अच्छी तरह बालों पर। इसके अलावा मैं कोई भी चीज़ नहीं यूज़ करती हूँ। कंडीशनर, सीरम या कोई हेयर पैक कुछ भी मैं उसके बालों पर नहीं लगाती हूँ। उसके बालों की ग्रोथ ही बहुत ज़्यादा अच्छी है और ना पूरा वीक उसके बाल कवर रहते हैं। कवर मतलब अगर हम बालों को कवर रखेंगे ना, फोल्ड करके रखेंगे तो बाल हमारे वैसे ही बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाते हैं, लंबे हो जाते हैं, स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। तो गाइस देखिए ब्रेड देखिए उसकी कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है।
तो देखिए।
देखिए गाइस पूरी ब्रेड बनाने के बाद लास्ट में मैंने इस तरह से रबड़ बैंड डाला है। कितनी लंबी उसकी ब्रेड हुई है, उसकी फाइनल लुक आप देख सकते हैं कि कितनी सुंदर ये वाली ब्रेड लग रही है। बहुत इजी है ये वाली ब्रेड बनाना, आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये वाली ब्रेड बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो गाइज़ आप फाइनल लुक देख सकते हैं ब्रेड की कितनी ज़्यादा ब्रेड सुंदर लग रही है। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.